मेरे प्रिये सुभा जैसे ही तुम सोकर उठे मैं तुम्हारे बिस्तर के पास ही खड़ा था मुझे लगा तुम मुझे से कुछ बात करोगे तुम मुझे कल या पिछले हफ्ते हुई किसी घटना या बात के लिए मुझे धन्यवाद दोगे मगर तुम फटाफट चाय पीकर नहाने के लिए चले गए और मेरी तरफ देखा भी नहीं फिर मैंने सोचा तुम नहा कर मुझे याद करोगे मगर तुम इस सोच में पड़ गए कि आज तुम्हें कौन सी कपड़े पहनने है फिर मैंने सोचा तुम कपड़े पहन कर तैयार होकर बैठ कर मेरे साथ बाते करोगे मगर तुम खाना खाने बैठ गए और खाना खाते समय भी मुझे धन्यवाद तक नहीं दिया खेर उसके बाद तुम ओफिस के लिए निकल गए फिर जब तुमने ओफिस जाने के लिए ट्रेन पकड़ी फिर मैं समझा तुम इस खाली समय का उपयोग मुझे से बाते करने में करोगे मगर तुमने फट से अपना मुवाईल फोन निकाला और सोसल मेडिया पर रील्स देखने लगे और वीडियो गेम्स भी खेलने लगे और मैं खड़ा का खड़ा ही रह गया मैं तुम्हें बताना चाहता था कि दिन का कुछ हिस्सा मेरे साथ बिता कर तो देखो तुम्हारे काम और भी अच्छी तरह से होने लगेंगे लेकिन तुमने मुझसे बात ही ने की क्या आप भी ऐसा करते हैं अगर आप अपने आपको एक मसी कहते हैं और येश्यू को अपना पिता कहते हैं तो उसके साथ समय बिताएं